आखिरी मौके पर राजा भैया ने बड़ा खेल कर दिया। आपको बता दें, बेचारे गृह मंत्री अमित शाह मंच सजाकर और कुर्सी लगाकर राजा भैया का इंतजार करते रह गए, लेकिन राजा भैया नहीं आए तो नहीं आए। और तो और अखिलेश यादव के मंच पर पहुंचे और हजारों समर्थकों के साथ पहुंचे। उसके बाद तो बवाल मच गया। आपको बता दें, प्रतापगढ़ में अमित शाह और अखिलेश यादव की रैली है और इसी को लेकर राजा भैया ने ऐलान किया है कि वो अखिलेश यादव को अपना समर्थन देंगे और हजारों समर्थकों के साथ मंच साझा करेंगे। जैसे ये खबर निकलकर सामने आई, गृह मंत्री अमित शाह भी भागे-भागे प्रतापगढ़ पहुंचे हैं और तो और भारी पुलिस बल और सीआईएसएफ को भी तैनात कर दिया गया है। इसके बाद तो राजा भैया ने पूरा खेल ही पलट दिया और तो और पहली बार भारतीय जनता पार्टी को तगड़ा जवाब भी दिया है। ऐसा जवाब दिया है कि भारतीय जनता पार्टी का प्रत्याशी मंच पर खड़े होकर रो रहा है। तो क्या कुछ हो रहा है, क्या बयान दिया गया है, कैसे खींचतान मची हुई है, आपको एक एक बयान सुनाएंगे, लेकिन उससे पहले खबर का बैकग्राउंड फटाफट से बता देते हैं। सबसे पहले आप खबर देखिए news 24 की। देखिए, इस खबर में लिखा हुआ है कि राजा भैया की पार्टी ने अखिलेश यादव की सपा को दिया समर्थन, कल प्रतापगढ़ में अखिलेश यादव की रैली में भी जाएंगे। तो सिर्फ राजा भैया अकेले अखिलेश यादव की रैली में नहीं जाएंगे, बल्कि हजारों समर्थक भी अखिलेश यादव के साथ प्रतापगढ़ में रैली करने वाले हैं। अब राजा भैया अखिलेश यादव प्रतापगढ़ में रैली करने के लिए पहुंचे, जैसे ही ये खबर निकलकर सामने आई, अगले ही पल गृह मंत्री अमित शाह ने भी प्रतापगढ़ में रैली करने का ऐलान कर दिया है। खबर आप देखिए आज तक की, इसमें लिखा भी हुआ है कि अमित शाह कल उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ में जनसभा करेंगे। तो आज गृह मंत्री अमित शाह और सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव का आमना-सामना होने वाला है और ये आमना-सामना कितना जबरदस्त होगा, इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि राजा भैया भी अखिलेश यादव की रैली में शामिल होने वाले हैं। जहां एक तरफ दोनों रैली का ऐलान किया गया है, वहीं दूसरी तरफ मैं आपको बता दूं कि प्रतापगढ़ में भारी पुलिस बल और सीआईएसएफ को तैनात कर दिया गया है। अब ये राजा भैया का डर है या फिर कि कुछ और, आप समझ सकते हैं। खबर भी मौजूद है इसमें, देखिए इसमें लिखा भी है कि अमित शाह अखिलेश की जनसभा की सुरक्षा सीआईएसएफ के जिम्मे, प्रयागराज की भगदड़ से लिया है सबक। तो प्रयागराज की भगदड़ से सबक लिया है या फिर कि राजा भैया से सबक लिया है, आप समझ सकते हैं। क्योंकि मैं आपको बता दूं, राजा भैया को मनाने के लिए गृह मंत्री अमित शाह ने कोई कोर कसर नहीं छोड़ी। घंटों घंटों मीटिंग की गई, प्राइवेट मीटिंग की गई, बैंगलोर में मीटिंग की गई और राजा भैया को खूब मनाया गया। लेकिन राजा भैया नहीं माने तो नहीं माने। खबरें भी मौजूद हैं, खबर आप देखिए एबीपी की, देखिए इसमें लिखा भी हुआ है कि अमित शाह के साथ सीक्रेट मीटिंग पर राजा भैया ने किया बड़ा खुलासा, जानिए क्या कहा है।
तो सीक्रेट मीटिंग की गई। आगे देखिए, एक और खबर है, इसमें लिखा है कि अमित शाह ने बेंगलुरु जाकर मिले राजा भैया, सियासी सरगर्मी तेज, दोनों में एक घंटे तक चर्चा हुई है। तो घंटों घंटों चर्चा हुई। इसके बाद तो गृह मंत्री अमित शाह को लगने लगा कि राजा भैया तो अब मान गए हैं और उनके साथ मंच साझा करेंगे और NDA को समर्थन दे देंगे, लेकिन राजा भैया ने यहीं पर खेल कर दिया। गृह मंत्री अमित शाह मंच सजाकर कुर्सी लगाकर बैठे रह गए और राजा भैया नहीं गए। खबर देखिए, इसमें लिखा भी हुआ है कि तैयारी पूरी थी, मंच पर कुर्सी भी रखी गई, अमित शाह को था राजा भैया का इंतजार, लेकिन वो नहीं आए। तो आप इस खबर से अंदाजा लगा सकते हैं कि अमित शाह को राजा भैया ने कितना तगड़ा झटका दिया है। तो जब राजा भैया अमित शाह की रैली में नहीं पहुंचे तो अनुप्रिया पटेल ने बयान दिया और ऐसा बयान दिया जिसके बाद तो उत्तर प्रदेश का पूरा का पूरा चुनाव पलट गया। अनुप्रिया पटेल ने कह दिया कि राजा रानी के पेट से नहीं पैदा होता है बल्कि ईवीएम के बटन से पैदा होता है। एक तरफ अनुप्रिया पटेल ने यह बयान दिया, वहीं दूसरी तरफ मैं आपको बता दूं कि राजा भैया के समर्थकों ने NDA का विरोध करना शुरू कर दिया। प्रतापगढ़ से लेकर मिर्जापुर, रॉबर्ट्सगंज, कौशाम्बी, हर जगह विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। क्योंकि पहले तो राजा भैया ने कह दिया था कि हमारी पार्टी का कोई भी उम्मीदवार चुनाव नहीं लड़ रहा है, इसलिए हमारे समर्थक जिधर जाना चाहें उधर जा सकते हैं, क्योंकि हम किसी भी पार्टी को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। जहां एक तरफ राजा भैया ने यह बयान दिया, वहीं दूसरी तरफ अनुप्रिया पटेल ने राजा भैया को ही सुना दिया। जैसे ही राजा भैया को अनुप्रिया पटेल ने सुनाया, उसके बाद तो बवाल मच गया और बवाल इतना तगड़ा मच गया कि NDA का अब विरोध किया जा रहा है, वो भी सड़कों पर विरोध किया जा रहा है। और अब तो आलम यह हो चुका है कि राजा भैया ने समाजवादी पार्टी को खुला समर्थन दे दिया है। और सिर्फ समर्थन नहीं दिया है, राजा भैया ने अनुप्रिया पटेल को जवाब भी दिया है और तगड़ा जवाब दिया है।
क्या रुख है इस समय में हवा का?
हमको लगता है सिटिंग एमपी के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी है।
एक जो बयान आई थी अनुप्रिया पटेल ने खास तौर से जो बयान दिया था राजा और राज, रजवाड़ों को टारगेट किया था उन्होंने, क्या कहना है आपका उस बयान को लेकर के?
जी। देखिए, रजवाड़े तो सात आठ दशक हुए समाप्त हो गए और सात आठ दशक के लगभग से भारत में लोकतंत्र है। अब उनको क्या कुंठा है हम नहीं समझ पाए इस चीज़ को। और वो जो भी उस बयान को सुन रहा है वो ये कह रहा है कि अनावश्यक बयान। और अच्छा, दूसरी बात, हम यहाँ से चुनाव भी नहीं लड़ रहे हैं, हमारा दल भी नहीं लड़ रहा है, तो अगर उनको कोई बयान देना ही था तो सामने जो दल उनके मैदान में है उसके प्रत्याशी या उस दल के विषय में कहना चाहिए था।
तो सुना आपने, राजा भैया का कहना है कि अनुप्रिया पटेल के मन की कुंठा क्या है वो ही जाने। हम तो चुनाव भी नहीं लड़ रहे हैं, फिर भी हमारे खिलाफ बयान दिया जा रहा है। अगर बयान ही देना था तो जो आपके विपक्ष में खड़ा हुआ है उस पर बोलना चाहिए था। और यही नहीं रुके राजा भैया, उन्होंने तो यहां तक कह दिया है कि सिटिंग एमपी के खिलाफ नाराजगी है, एंटी इनकम्बेंसी है। जैसे ही राजा भैया ने यह बयान दिया, सिटिंग एमपी रोने लगे, वो भी मंच पर रोने लगे।
मित्रों, आपके समाज से आता हूँ, इसके लिए हमें लोग विरोध करने का काम कर रहे हैं, क्योंकि मैं तेली समाज से आता हूँ। क्या कोई तेली सांसद नहीं बन सकता है? क्या कोई यहाँ क्षत्रिय बन सकता है? इस राजाओं के गढ़ में कोई तेली नहीं सांसद बन सकता।
तो आप देख सकते हैं ये भारतीय जनता पार्टी के प्रतापगढ़ के प्रत्याशी संगम लाल गुप्ता हैं, चाहकर भी अपने आंसू कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं। एक तरफ राजा भैया ने कह दिया है कि सिटिंग एमपी के खिलाफ नाराजगी है, वहीं दूसरी तरफ आप देख सकते हैं कि मंच से किस तरीके से दहाड़ दहाड़ कर रोते हुए नजर आ रहे हैं। कहना है कि मैं तेली समाज से हूं इसलिए मेरा विरोध किया जाता है। क्या यहां पर सिर्फ क्षत्रिय समाज का ही सांसद बन सकता है? फिलहाल एक तरफ जहां रो रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ दावे किए जा रहे हैं और ये दावा इतना खोखला है, मैं आपको बता दूं, जो रो रो कर बता रहे हैं कि तेली सांसद कभी नहीं बन सकता, वो खुद प्रतापगढ़ के सांसद हैं। लेकिन अब उन्हें पता है कि राजा भैया के विरोध के बाद दोबारा से सांसद बन जाएं ये हो नहीं सकता, इसलिए रोना धोना अभी से शुरू कर दिया है और वो भी भरे मंच से शुरू कर दिया है। फिलहाल इन आंसुओं को पूछने के लिए अब गृह मंत्री अमित शाह प्रतापगढ़ पहुंच रहे हैं और जहां एक तरफ गृह मंत्री अमित शाह पहुंच रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ पुलिस बल तैनात कर दिया गया है, क्योंकि हम अमित शाह अच्छे से जानते हैं कि राजा भैया की ताकत क्या है। अमित शाह अच्छे से समझते हैं कि अब उनकी रैली का भी विरोध हो सकता है। अब आप देख सकते हैं कि तमाम विरोध के बीच अमित शाह और अखिलेश यादव का प्रतापगढ़ में आमना सामना होने वाला है। लेकिन उत्तर प्रदेश का चुनाव पलट चुका है और कितना पलट चुका है आप राजा भैया के इस दांव से अंदाजा लगा सकते हैं। अब आपको क्या लगता है कि वोटिंग से पहले जो खेला हो गया है इससे पूर्वांचल में कितना असर होगा? क्योंकि पश्चिम यूपी की अगर बात की जाए तो वैसे भी NDA का जबरदस्त विरोध हो रहा है, अब तो पूर्वांचल में भी खेला हो गया है। राजा भैया ने अपना खेल कर दिया है। अब गृह मंत्री अमित शाह की चाणक्य नीति कितनी बुरी तरीके से फेल हो गई है, इस खबर से आप अंदाजा लगा सकते हैं। फिलहाल राजा भैया के इस दांव से उत्तर प्रदेश में अब क्या होगा, 80 में से कितनी सीटें बीजेपी को और कितनी सीटें इंडिया गठबंधन को जाएंगी, आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, Subscribe बटन दबाएं, हमारे चैनल को लाइक करें, ज्वाइन करें। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।